हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इन्फो वर्ल्ड इंडिया के इस चैनल में। डेली की तरह हम आज भी NIFTY AND BANKNIFTY का एनालिसिस करेंगे। कल जो है इकतीस दिसंबर है, इस 2020 ईयर का लास्ट डे रहेगा कल इकतीस दिसंबर। तो देखते हैं NIFTY BANKNIFTY का क्या हाल हो सकता है कल, किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। तो इसके हम चार्ट में चलते हैं। चार्ट में आप देख रहे हो ये 15 मिनट का कैंडल है। पहले मैं वन डे के कैंडल में ले जाता हूँ। वन डे के कैंडल में देखिए ये एक रेड कैंडल बनाया है। तो रेड कैंडल देखने से भले ही लग रहा है कि ये निगेटिव साइन है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। चूँकि पिछले चार पाँच दिनों से हायर हाई जा रहा था, अच्छा खासा अपवर्ड जा चुका था। तो ये ओपन हुआ लगभग रेजिस्टेंस के आसपास इकतीस चार सौ अस्सी के आसपास, वहाँ पे ये पाँच सौ इसका रेजिस्टेंस जोन था। तो वहाँ पे से ये डायरेक्ट प्रॉफिट बुकिंग आ गया। और जब प्रॉफिट बुकिंग आया तो ये कल का जो लो थी इकतीस हज़ार के आसपास में फिर से उसने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है उसका, वहाँ से ये वापस सेकंड हाफ में साढ़े बारह के आसपास से घूम गया। तो और जो बंद हुआ तो कल के क्लोजिंग क्लोजिंग के आसपास ही बंद हुआ है। तीन सौ के तीन सौ बाईस के आसपास था कल, आज तीन सौ के आसपास ही क्लोजिंग हुआ है। तो कल क्या हो सकता है, कल यदि ग्लोबल मार्केट का सपोर्ट मिलता है, डाउ फ्यूचर्स या डाउ ठीक ठाक बंद होता है, तो कल अगर फ्लैट ओपनिंग होती है तो फ्लैट ओपनिंग मतलब इक्कीस तीन सौ से चार सौ के आसपास में जब ओपनिंग होगी तो वहाँ पे इसी लेवल पे फिर बाइंग आएगी। और कल यदि इकतीस पाँच सौ को पार करता है, क्योंकि तीन सौ पे बंद हुआ है तो इकतीस पाँच सौ दो सौ पॉइंट का रेंज है, कल इकतीस पाँच सौ के आसपास रोकने की कोशिश कर सकता है। अब चूंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि कल एक्सपायरी है, यदि इकतीस पाँच सौ की इसने डिसाइजिबली तोड़ दिया, करीब दस पंद्रह मिनट ऊपर रह गए इकतीस पाँच सौ के, तो ये सात सौ से आठ सौ, इकतीस आठ सौ तक भी कल ही जा सकता है, क्योंकि कल शॉर्ट कवरिंग अच्छे से होगी कल, चूँकि एक्सपायरी है वो भी मंथली एक्सपायरी है, इसलिए यदि इकतीस पाँच सौ को नहीं तोड़ पाता है तो हो सकता है ये इकतीस और इकतीस पाँच सौ के बीच में कहीं पे इन्हीं कहीं पे मतलब रेंज बाउंड रह जाएगा, इकतीस ढाई सौ तीन सौ के आसपास से फिर से कल क्लोजिंग दे सकता है। चूँकि दो दिन से इकतीस हज़ार के लेवल को टच कर रहा है, इकतीस हज़ार स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया है, पुट राइटर्स आ गए हैं और लगभग फिर से तीन सौ के आसपास बंद है। तो ओपनिंग यदि फ्लैट होती है तो ऊपर इकतीस पाँच सौ तक का फर्स्ट टारगेट होगा। अगर दस पंद्रह मिनट ऊपर रुक गया तो इकतीस सात सौ आठ सौ तक भी जा सकता है, अच्छे से शॉर्ट कवरिंग का सब सहारा मिलेगा। यदि इकतीस पाँच सौ पे ही दम तोड़ देता है, वहीं कहीं पे पाँच सौ, पाँच सौ दस, बीस के आसपास जाके घूम जाता है और फिर से पाँच सौ के नीचे ट्रेड करता है, तो फिर से वो ढाई तीन सौ के आसपास में कल क्लोजिंग हो सकता है। अगर नीचे भी आता है तो फिर से वापस से क्लोजिंग के टाइम में दो सौ तीन सौ के आसपास में क्लोजिंग दे सकता है। मतलब कल के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा इकतीस पाँच सौ। ओपनिंग यदि फ्लैट होती है तो भी इकतीस पाँच सौ, नीचे खुलता है तो इकतीस हज़ार का सपोर्ट, तो कल का इम्पोर्टेंट रेंज इकतीस हज़ार और इकतीस हज़ार पाँच सौ रहेगा। देखते हैं क्या होता है। फ्लैट रहेगा तो बाइंग देखेंगे, थोड़ा डिप आता है तो इकतीस हज़ार एक सौ के आसपास में हम बाइंग का ओपिनियन रखेंगे। फिलहाल नेगेटिव नज़रिया यहाँ पे नहीं रखेंगे, बाइंग ऑन डिप्स का मार्केट के लिए ही हम सोच सकते हैं। अब आइए बात करते हैं निफ्टी की। आप देख रहे होंगे निफ्टी जो है फोर्टी नाइन पॉइंट समथिंग पचास पॉइंट ऊपर क्लोज हुआ है। तो इसका क्या हाल है देखते हैं। ये पंद्रह मिनट में BANKNIFTY की तरह ये भी ऊपर ओपन हुआ, प्रॉफिट बुकिंग आई और कल का जो लो था 860 के आसपास, आज भी आठ सौ पैंसठ का लो बनाया और वहाँ से सेकंड हाफ में फिर घूम गया। और जब ये घुमा निफ्टी तो आज स्ट्रॉन्ग था, कल BANKNIFTY स्ट्रॉन्ग था, आज निफ्टी स्ट्रॉन्ग था, सपोर्ट से वापस घुमा और ये सीधा दिन के ऊपरी स्तरों पे फिर से बंद हुआ है। आप देख सकते हैं 980 के आसपास में बंद हुआ है। तो इसके लिए क्या हो सकता है, यदि कल ओपनिंग जो है इन्हीं लेवल पे होती है तेरह नौ सौ अस्सी या चौदह हज़ार, तो इस पर थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा। चौदह हज़ार का इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है, चौदह हज़ार को डिसाइजिवली डिसाइडिवली तोड़ता है ये, करीब दस पंद्रह मिनट ऊपर रहता है तो डेफिनेटली शॉर्ट कवरिंग आएगी और ये चौदह हज़ार पचास, चौदह हज़ार एक सौ के आसपास तक आसानी से जाने के लिए कोशिश करेगा। और यदि थोड़ा निगेटिव ओपन होता है, लेट्स से नौ सौ पचास के आसपास ओपन होता है या उसके भी नीचे नौ सौ पच्चीस, नौ सौ पचास के आसपास ओपन होता है तो बाइंग आएगी और फिर चौदह हज़ार इसके लिए एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। तो चौदह हज़ार इंपॉर्टेंट है। यदि चौदह हज़ार के आसपास से उसको तोड़ के खुलते हैं तो कोशिश करेगा टिकने का, यदि टिक गया तो चौदह हज़ार एक सौ के आसपास हम कल ही इंटरडे में ही जा सकते हैं। और यदि नीचे ओपनिंग हो जाती है तो ये रजिस्टेंस हो जाएगा इसके लिए चौदह हज़ार और वहीं कहीं पे बंद हो जाएगा। मीन्स नौ सौ पच्चीस के आसपास में ओपन होता है तो चौदह हज़ार रजिस्टेंस रहेगा, उसको पार कर पाना मुश्किल है। देखते हैं कल सेकंड हाफ में कैसे मार्केट रहता है, उसके हिसाब से रहेगा। तो फ्लैट ओपनिंग होती है और चौदह हज़ार के ऊपर ओपनिंग होती है तो हम बाइंग का नज़रिया देख सकते हैं, वो भी ओपनिंग के 10 से 15 मिनट के बाद में, क्योंकि रजिस्टेंस है चौदह हज़ार, यदि टिक जाता है तो 50 से 100 पॉइंट के लिए हम फिर से बाइंग के लिए देख सकते हैं। एकदम फ्लैट नौ सौ पचहत्तर, नौ सौ अस्सी, नौ सौ नब्बे में ही होता है तो हम वेट करेंगे या तो चौदह हज़ार के तोड़ के ऊपर टिकने का या तो नीचे करेक्शन नौ सौ पच्चीस, नौ सौ पचास आने का। तो ये कल के लिए मैं निफ्टी के लिए रहेगा। तो दोनों में हम बाइंग ऑन डिप्स या BANKNIFTY पे इकतीस पाँच सौ तोड़े तो और निफ्टी पे चौदह हज़ार तोड़े तो। निफ्टी पे चौदह हज़ार बहुत नज़दीक है, BANKNIFTY में थोड़ा दूर है। तो देखते हैं दोनों का कैसा सिनेरियो रहेगा। बाइंग के लिए देखेंगे फिलहाल अवसर हम एक्सपायरी है तो आप लोग स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस के साथ काम करिएगा और देखते हैं कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो डेफिनेटली लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you very much.